स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे ईयू में जो नया Regulation पास किया जा रहा है बैटरी को रिलेटेड, तो वही समझते हैं ईयू का Battery Regulation को। तो समस्या क्या है? समस्या ये है कि आज की दुनिया सीधे-सीधे बैटरी पे चलती है। ये फैक्चुअल बात है, आपको पसंद हो चाहे नहीं पसंद हो, है। चाहे वो पोर्टेबल हो, चाहे वो गाड़ी हो और चाहे वो ग्रिड ही क्यों ना हो। तो बैटरी का रिक्वायरमेंट जो है वो बहुत है और ये डिमांड सिर्फ बढ़ते ही जा रहा है। इसमें मतलब कोई ठंडा पड़ने का बात नहीं है, ये और बढ़ता जाएगा। तो हमें ये समझिए कि इसका इम्पोर्टेंस जो है वो हमारे दिनचर्या में, डे टू डे लाइफ में बहुत बढ़ते जा रहा है। तो यही समझिए, ये एक समस्या है। अब रहा बात कि बहुत सारा डिवाइस होता है Computer में जिसका लाइफ स्पैन या फिर गाड़ी में भी कर लीजिए बहुत लंबा होता है। मतलब ऐसा इन्फिनिट लाइफ स्पैन किसी चीज़ का नहीं होता है, लेकिन इतना लंबा होता है कि आपको लोड लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि अगर एक ढंग का बना हुआ इंडक्शन थ्री फेज मोटर है, आराम से एक सेंचुरी तक चल सकता है, क्योंकि हमारे पास मॉडल्स हैं जो चल रहे हैं उतने टाइम से। तो बहुत सारी चीज़ सिंपल होता है जो चल पाता है उतना लंबा तक। लेकिन अगर बैटरी के बारे में बात करें, चाहे वो कोई भी केमिस्ट्री हो, जिस तरीके से वो फिजिकली रिएक्ट करता है, कुछ भी कर लीजिए, उसका लाइफ स्पैन सबसे छोटा होगा आपके सारे डिवाइस में। आप बनाते हैं, समझ लीजिए इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाते हैं, उसका मोटर कितना चलेगा? बहुत लंबा। उसका मोटर ड्राइवर कितना चलेगा? बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं। क्या चीज़ नहीं चलेगा बहुत लंबे टाइम तक? चैसी नहीं, चैसी भी चलता रहेगा, शॉक एब्जॉर्बर वो सब भी चलता रहेगा, ट्रांसमिशन उसको तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो दिक्कत किसको है? बैटरी को। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, कितना भी आप कर लीजिए बैटरी ही सबसे पहले एंड होगा। और कई बार सबसे बड़ा दिक्कत ये होता है कि बाकी सारा पार्ट्स खराब हो उससे पहले आपका बैटरी चला जाए। यानी कि आराम से हो सकता है कि जैसे एग्जांपल दें, मेरे पास ये एक कैमरा है, अभी रिसेंटली रिसर्जेंस चल रहा है, लोग पुराने पुराने डिवाइसेस खरीद के खींच रहे हैं, अब कर रहे हैं तो कर रहे हैं। तो मैंने सोचा कि भाई मैं भी अपना आ, मतलब ये मेरा सबसे पहला कैमरा था, तो मैंने सोचा ये तो पूरी तरह से वर्किंग ऑर्डर में है, लेकिन बैटरी तो गया। समझ लिए कैमरा पूरी तरह से सही सलामत है, आ, ये क्लास इलेवन में मैंने खरीदा था, लेकिन बैटरी गया, अब मुझे नया खरीदना पड़ेगा। तो कितना भी कर लीजिए, बैटरी सबसे पहला चीज़ है जो बोलता है, चाहे वो कैमरा ही हो क्यों ना हो। जैसे मेरा यही कैनन डी एस एल आर में मैं दूसरे बैटरी पे चल रहा हूँ, अब पहला बैटरी बोल गया है। आपका मोबाइल फ़ोन, सब में बैटरी पहले जाता है, बाकी सारा डिवाइस टिके रह जाता है। और कई बार बैटरी के चलते हम लोग चीज़ फेंक देते हैं, जबकि उसमें नाइन्टी परसेंट चीज़ बचा हुआ है, बस बैटरी बोल गया। तो एक सीरियस समस्या बन जाता है। और ये समझिए फ्रैजाइल है, फंडामेंटली केमिस्ट्री लेवल पे उतरिए तो ये बहुत हुलुल वाला मटेरियल है। इसको एकदम परफेक्ट वोल्टेज चाहिए, परफेक्ट एम्पेयर चाहिए, परफेक्ट टेम्परेचर में चलाना है, साइकिलिंग कितनी बार करना है, सब परफेक्ट होना चाहिए। और उसके बाद भी ये बूम बाम ब्रीम कर सकता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, फंडामेंटल केमिस्ट्री लेवल पे Problem है। ऐसा नहीं तो अच्छा मैं अच्छे से चार्ज करता हूँ, मैं ऐसे करूँ, ना जी ना, वो बोल ही जाएगा, वो बना है बोलने के लिए, वो बोल ही जाएगा। चाहे वो आप सबमरीन में चले जाएं, उसके जो बैटरी होते हैं वो भी बोल ही जाते हैं कुछ साल में। तो समझने वाली बात है, सब चीज़ आपका सौ सौ साल चल सकता है सिवाय बैटरी को छोड़ के।
तो अब बात करते हैं EU Regulation किया क्या है, क्या चीज़ डाला है रेगुलेशन में। तो यहाँ पे उनका टारगेट है कि जितने डिवाइसेस हो सकें, खासतौर पे मोबाइल फ़ोन पे मेन फोकस कर रहे हैं, जितना चीज़ हो सके उसमें इनको कस्टमर रिप्लेसेबल बैटरी बनाना चाहते हैं। यानी इनका कोर लॉजिक है कि बैटरी रिप्लेसमेंट जो है मेंटेनेंस में डालो, ठीक है। कि मतलब जैसे आप अपने गाड़ी में नॉर्मल चीज़ का मेंटेनेंस करते हो, आपके कोई भी गाड़ी ऐसे नहीं बेची जाएगी और सर वाइपर फ्लूइड डालना है तो उसके लिए आप सर्विस सेंटर में लाओ, और नॉर्मल चीज़ है, एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप खुद कर लो। बहुत सारी चीज़ आपकी गाड़ी में होता है कि भैया नॉर्मल चीज़ है, नॉर्मली आप कर लो, या किसी भी बेसिक सर्विस सेंटर वापस आपको जाके मेन सर्विस सेंटर में करवाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो वही समझिए कि टारगेट ये किया जाए कस्टमर कर सके बिना बहुत ज़्यादा हू-हा के। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके पास ये लैब होना चाहिए, आपके पास हीट गन होना चाहिए, आपके पास ये होना चाहिए, मतलब बहुत सारा लेयर नहीं लगा सकते आप। नॉर्मल हालात में, नॉर्मल Expectation में हो जाना चाहिए। और यही समझिए कि इसका जो टूल अवेलेबल है, मतलब आपका अलग सिस्टम हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि नाखून से खोल के हटाइए, आराम से हो सकता है कि भैया मेरा स्क्रू है, रखिए स्क्रू, लेकिन वो स्क्रू ऐसा होना चाहिए जो नॉर्मली अवेलेबल हो, सिक्योरिटी टॉर्क्स आप नहीं यूज़ कर सकते। तो वही समझिए कि बैटरी बदलना, बैटरी बदलने जैसा होना चाहिए, हार्ट सर्जरी जैसा नहीं होना चाहिए। और इसके लिए ईयू को पता है कि तुरंत टाइम, अ, मतलब अगर लॉ लागू भी कर दे तो कोई फॉलो नहीं करेगा, तो 2027 तक का टाइम दिया गया है, अ, सारे मैन्युफैक्चरर को कि भैया धीरे-धीरे आप इसको इंप्लीमेंट कर लो। तो टारगेट वही है। तो ये तो हो गया मतलब यूज़र बैटरी के लिए कि मतलब जो आप और हम हैंडल कर रहे हैं। तो बात है कि वो तो बैटरी का अभी काफ़ी बड़ा सेक्शन है, लेकिन आने वाले टाइम में नहीं होगा। आने वाले टाइम में ईवी बैटरी बड़ा सेगमेंट होगा, क्योंकि उसमें बहुत केमिस्ट्री लगता है, बहुत मटेरियल लगता है, और प्लस वो खतरनाक भी बहुत होता है। क्यों? क्योंकि डीसी वोल्टेज होता है, और प्लस वो डीसी वोल्टेज जहाँ 48 वोल्ट यानी कि लगभग 50 वोल्ट से ऊपर जाता है, वो झटका नहीं देता, सीधे ऊपर भेज देता है। और ये सब बैटरी आराम से डिस्चार्ज हालत में 200 वोल्ट का झटका दे सकता है, यानी वो झटका नहीं, वो सीधे साफ कर देता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और फुल्ली चार्ज है तो 400 से 500 रह सकता है। और वो नॉर्मल बात करें, एवरेज, कुछ कुछ में डबल लगा दिया जाता है तो 800 वोल्ट हो जाता है, या बस वाले में। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि बड़े यूनिट के लिए ये लोग बैटरी पासपोर्ट बनवाने का लॉजिक लगा रहे हैं। बैटरी पासपोर्ट का ये सारा सिस्टम होगा, उसमें एक सर्किट डाला जाएगा जिसमें स्टैटिक डेटा होगा, जैसे कि बैटरी का इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है कि मैन्युफैक्चर कहाँ से किया, किस कंट्री में बना है, मटेरियल कंपोजिशन क्या है, एग्जैक्टली कौन-कौन सा केमिकल एलिमेंट डाला गया है, यानी कि जो रिसाइकलिंग के टाइम में पता रहे। और फिर समझिए परफॉर्मेंस एंड ड्यूरेबिलिटी वैल्यूज़ की मतलब टारगेटेड क्या है, क्योंकि होता है ना कि बैटरी के साथ कुछ गलत किया गया कि बैटरी गलत था, दोनों हो सकता है। आप मतलब जैसे जो बैटरी बनाया गया है मान लीजिए इंडियन एनवायरनमेंट के लिए, उसका केमिस्ट्री खोज के लाया जाएगा कि भैया ये गर्म एनवायरनमेंट बर्दाश्त कैसे है। अब उसको कोई मान लीजिए ट्रांसपोर्ट कर देता है अलास्का में और बोलता है भैया ये तो बैटरी बोल गया, तो बैटरी की गलती नहीं थी, यूज़र की गलती थी। तो इसीलिए उसका डेटा, मतलब जो मेटा डेटा लेयर है वो बैटरी में ही होना चाहिए और गाड़ी से डिपेंडेंट नहीं है, बैटरी में होना होगा कहीं पे। फिर आपका समझिए performance, durability value, safety measurement and test report, recyclable content, जितना भी चीज़ उसमें डालना है, और रिसाइकल्ड कंटेंट, क्योंकि ईयू ये भी लॉ पास कर रहा है कि 10% तो मिनिमम आपको डालना ही है रिसाइकल मटेरियल, हर चीज़ आप फ्रेश मत खरीदिए। फिर वही समझिए सस्टेनेबिलिटी, कार्बन फुटप्रिंट, ये सारा आपका फिक्स डेटा है जो कि चेंज नहीं होगा, ये उसमें मेमोरी में होना चाहिए। फिर हो गया इंड, अ, मतलब यूज़ डेटा जो कि डायनामिक डेटा में आएगा, जो होगा बैटरी स्टेटस क्या है, स्टेटस ऑफ हेल्थ, यानी कि बहुत सारे नए लैपटॉप्स में आप ध्यान देते होंगे उसको पता चल जाता है कि एक्चुअली बैटरी का हालत कैसा है। उसे फिर मतलब चार्ज या डिस्चार्ज, वो बोलेगा भैया सर आपका बैटरी ओरिजिनली लाइफ स्पैन मान लीजिए हंड्रेड परसेंट था, तो अब लाइफ स्पैन जो है वो दिखाएगा भैया सेवेंटी परसेंट ही बचा है। तो ये होता है यूजेस डेटा कैसे यूज़ किया है, कितना टाइम, क्योंकि सेंसर सब होता है तो उसका डेटा हुलुलुलु क्यों कर रहे हैं, उसका डेटा स्टोर कीजिए ताकि पता चल सके। तो ये सारा पासपोर्ट बनाया जाएगा जिसमें सारा इंपॉर्टेंट डेटा, लाइफ मतलब बनाया कैसे गया, कहाँ बनाया गया है, लाइफ साइकिल क्या है, कैसे यूज़ किया है, सारा रखा जाएगा। और वो सेल में लेवल पे रहेगा। सेल सेल लेवल मतलब ये बैटरी बॉक्स जो है उसी में रहेगा। ऐसा नहीं कि गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया तो गया, नहीं सर, वो बैटरी में है, कोई टेंशन नहीं है। और वो छेड़ा नहीं जाएगा, यानी कि आपने बना दिया, सर्टिफाई कर दिया, काम खत्म, आपको उसको नहीं छेड़ना है। और ये पूरा एक ट्रेल बनाता रहेगा, यानी मान लीजिए कोई बैटरी चुरा के भी भागता है, उसे तुरंत आप स्कैन करोगे। आजकल देखिए गाड़ी का चोरी बहुत कम हो गया है, पार्ट्स जो चोरी होता है, गाड़ी नहीं चोरी होता, क्या है विन नंबर का सब लोग समझ गए कि विन नंबर कैसे देखते हैं, कैसे चेक करते हैं। तो वही समझिए कि EU Regulation यही चीज़ पे फोकस कर रहा है, इसी को बैटरी पासपोर्ट करेगा। ये सारा डेटा एक फिक्स डेटा और दूसरा डायनेमिक डेटा का मेटा डेटा जो है आपका बैटरी का, वो बैटरी में ही डाल दिया जाएगा। और हर मैन्युफैक्चर को ये फॉलो करना है यूरोपियन यूनियन में, और हर का एक स्टैंडर्डाइज डेटा होगा। तो मतलब टेस्ला का तो अपना हुलुलुलु वो नहीं करेंगे कि नहीं सर ये हमारा आ, मतलब डेटा शीट है, यही डेटा शीट आप दूसरे ब्रांड में भी डायरेक्टली कंपेयर कर पाएंगे। तो सारा चीज़ स्टैंडर्डाइज कर रहे हैं कि कल को मान लीजिए बीस साल बाद कोई बैटरी उठाता है, अरे इसको रिसाइकिल करना है, तुरंत वो देख के डेटा देख के अच्छा इसमें ये ये कंटेंट मिल रहा है, तो उसके हिसाब से वो एडजस्ट कर सकते हैं अपना रिसाइकलिंग प्रोसेस। ये आज के लिए नहीं किया जा रहा है, ये आने वाले बीस से तीस साल के लिए किया जा रहा है, इसीलिए बैटरी पासपोर्ट इसको कह रहे हैं। तो अब बात करते हैं इससे Expectation क्या है। तो Expectation ये है कि आ, मतलब ये समझिए <clears throat> हमारे पास जितना भी सिचुएशन ये हो गया, ऑकरेंस हो गया है बैटरी का सारा सिस्टम लेके, तो उसमें समझिए मेन लॉजिक हम लोग भूल गए। एक टाइम था, सिंपल टाइम था मोबाइल में केसेस में, नोकिया के केसेस में या सैमसंग के पुराने सैमसंग के केस में, कि भैया आप एक्सपेक्ट करते थे कि बैटरी बदलना मेंटेनेंस है। मतलब जैसे अभी क्या होता है कि गिरता है, प्रोटेक्टिव ग्लास क्रैक करता है, आप बदल देते हो, दिमाग नहीं लगाते हो, नॉर्मल चीज़। आप थोड़े मोबाइल फेंक देते हो कि अरे भैया पूरा मोबाइल का स्क्रीन क्रैक कर फेंक दो, आप मेंटेन करते हो भैया उसके ऊपर मैंने ये गार्ड लगाया, कवर खराब हो गया कवर बदल देते हो। बैटरी उस तरह की का था कि मतलब बैटरी है, सबको पता है, केमिस्ट्री वाले को भी पता है, बैटरी बनाने वाले को भी पता है कि भैया ये नहीं चलेगा बहुत लंबा, तो बैटरी बदल लेने का चीज़ होता था। तो वो लॉजिक जो है कि समझ लीजिए कि जैसे जैसे आ, मतलब हाल फिलहाल में, यानी कि क्योंकि पहले ऐसा ही था 2010 से से 15 तक के टाइम में ये स्विच शुरू हुआ। ये स्विच धीरे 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 करते करते ऐसा हो गया कि भैया बैट हम लोग भूल गए, इंसानियत भूल गई कि बैटरी ऐसा चीज़ है जो मेंटेनेंस में बदला जाता है, ना कि सर्विस कराना। नहीं सर, वो मेंटेनेंस है। बोले ना, मतलब कि आपके कोई भी गाड़ी ऐसे नहीं बनाई जाएगी और सर इसका रेडिएटर में जो पानी डालना होता है ना सर, वो स्पेशल टूल चाहिए, अब जूता उतार के मारोगे। तो वही वाली बात होती है कि हम लोग भूल गए कि बैटरी जो है मेंटेनेंस का चीज़ है। और फिर वही समझिए कि बड़े गाड़ी इसके बैटरी की बात करें, यानी कि ये सब देख रहे हैं, ये सब का ट्रेसेबिलिटी होना ज़रूरी है कि बस टेस्ला ने गाड़ी बना दिया, ठीक है, और गाड़ी बिक गया, ठीक है, उसके बाद टेस्ला भाई हमें नहीं पता, नहीं सर ऐसे नहीं चलेगा, <laughs> क्योंकि आप बहुत मटेरियल खाए हैं उस बैटरी को बनाने में, बहुत कार्बन फुटप्रिंट बना है उसको, और रहा बात यूज़र पे भी आएगा, और रहा बात कि मान लीजिए कोई चोरी करके बेच रहा है तो यूज़र चेक कैसे करेगा, पासपोर्ट बैटरी का देख लेगा भैया, पासपोर्ट का डिटेल दिखा रहा है, मिसिंग है, वो डेटा में बेस में डाल देगा, पता चल जाएगा सर गड़बड़ा है। तो वही समझिए कि ये एंड ऑफ लाइफ प्लान कर देते हैं कि ठीक है बैटरी यहाँ बन रहा है, जैसे आज के टाइम में इंडिया में ही बात करते हैं, लेड एसिड बैटरी बहुत आराम से रिसाइकिल कर सकते हैं। पूरे इंडिया में आप कहीं पे भी हैं, कहीं से भी आराम से लेड एसिड बैटरी रिसाइकलर तक पहुँच सकते हैं बिना दिक्कत के। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो वही किया जा रहा है कि ये सब बैटरी भी रिसाइकिल कर सकते हैं। अब बहुत लोग बोलेंगे कि रिसाइकलिंग पॉसिबल नहीं है, नहीं ऐसा कुछ नहीं होता। हर चीज़ जो नेचर में बनता है रिसाइकिल किया जाता है, जब तक उसका हाफ लाइफ का इशू नहीं हो, यानी कि मतलब वो मॉलिक्यूल खुद ब खुद डिके ना कर जाए, तब तक कोई दिक्कत नहीं। आप आराम से एक लाख बार रिसाइकिल कीजिए या पच्चीस करोड़ बार रिसाइकिल कीजिए, कॉस्ट इफेक्टिवली कर पाते हैं कि नहीं वो अलग बात होता है। रिसाइकलिंग आप ज़रूर कर सकते हैं। आप सोचिए ना, हम लोग यहाँ से कोबाल्ट निकाल रहे हैं तो इससे कोबाल्ट निकाल नहीं सकते, कर सकते हैं, बस ये सस्ता हो जाता है तो लोग बोलते हैं इसको कौन कर रहा है, तो वो हटाया जा रहा है। इसीलिए ईयू दो रूल एक साथ, पहला आप प्लान कीजिए कि करेंगे क्या बैटरी का, दूसरा नए बैटरी में दस परसेंट आपका रिसाइकल्ड होना चाहिए, ताकि वो इंसेंटिव दे रहे हैं कि भैया इसको थोड़ा सा थोड़ा सा इस पर ब्रेक लगाइए, थोड़ा इधर जाइए आप। तो वही समझिए। और फॉरेन डिपेंडेंसी के पीछे यूरोपियन यूनियन एकदम कड़ा हो गया है। पुतिन बुम बम बड़िम किया, चाइना बुम बम बड़िम किया, अब ये लोग कहोगे भैया ये फॉरेन लोग पे हम भरोसा नहीं चल सकते, अपने भरोसे चलना होगा। तो रिसाइकलिंग उसका एक बहुत बढ़िया समाधान है Long-Term में। तो Expectation यह है। तो अब बात करते हैं इसमें दुखी करने वाले की बात है। हाँ, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग लड़ रहे हैं, जैसे कि यूरोपियन यूनियन में भी मतलब जनरली ईयू का वोट बहुत हौच-पौच ही होता है, लेकिन ये वोट में कहा जा रहा है कि सिर्फ दस लोग अगेंस्ट आए। और वो तो छोड़िए, उनको कोई पैसा खिलाया होगा वो अलग बात है। बात है आम पब्लिक में भी कुछ लोग इसके अगेंस्ट हैं, ये बहुत ख़राब बात है। पब्लिक अगेंस्ट है मतलब उनको पैसा भी नहीं मिल रहा, मतलब उनके पास याट भी नहीं है, मतलब उनको कंपनी उनको चूरन भी नहीं खिला रहा है, बस अरे नहीं हम लड़ रहे हैं। क्यों लड़ रहे हैं सर? मतलब आप समझ रहे हो किस चीज़ के लिए लड़ रहे हो? तो वही समझिए कि मतलब बहुत सारे ऐसे यूज़र्स हैं जो मेरा राइट्स ले लो, मतलब जिस चीज़ के लिए मेरे फोर फादर्स लड़ झगड़ के उसको कॉन्स्टिट्यूशन में डालें उसे तुम ले लो, मतलब जो सामान मैं पैसा दे के खरीदा हूँ उसे तुम ले लो। मतलब ऐसा गजब बहुत बुरा लॉजिक है। जैसे कि सबसे कॉमन चीज़ आपको बार बार बताया जाएगा कि इससे आपका फ़ोन वाटर प्रूफ नहीं हो पाएगा। आ, ये शुद्ध शुद्ध गोबर है, शुद्ध गोबर, क्योंकि ये समझिए फ़ोन को ऐसा नहीं बनाया गया जा, जाना है, लॉ में नहीं है कि नाखून से खुलना चाहिए, स्क्रू ड्राइवर से खुलना चाहिए। और रहा बात, आ, अगर किसी भी ब्रांड लेते हैं, जैसे डेल लेते हैं, ठीक है, डेल का जो लैपटॉप सबसे हाईएस्ट रेटिंग वाला है, यानी कि ये कबूम बर्दाश्त कर सकता है, उसकी बैटरी स्वैपेबल है। रीज़न नहीं होता है कि मतलब बैटरी आप बदलने वाला बना रहे हो तो वो ये हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं करना है। उनको बस ऐसा करना है कि किया जा सके, मतलब डिज़ाइन आपकी ऐसी होनी चाहिए, अच्छा ये कर सकते हैं कि मतलब यूज़र यहाँ पे स्क्रूज खोलेगा, चार्ट हो, ये खोलेगा, गास्केट होगा, सब चीज़, हर चीज़ हम लोग करते हैं। आपके घर में प्रेशर कुकर होता है, वो कितनी बार लीक करता है? नहीं करता ना। और क्या वो जबकि हम लोग डेली उसे खोलते बंद करते हैं, और तब जाके बहुत यूज़ करने के बाद होता है भैया गैस्केट गया, गैस्केट बदलो।
तो लॉजिक है। और रहा बात मोबाइल फ़ोन आप हर दूसरे दिन खोलने वाले हो नहीं, उसका गैस्केट आराम से सिर्फ 3-4 बार संभालने लायक होना चाहिए, आराम से वो 8-10 साल तक चल जाएगा। तो वही समझिए कि ये लॉजिक एकदम गलत है कि उससे वाटर प्रूफ पे कोई फ़र्क पड़ेगा। डिज़ाइनर को बस बोला जाएगा कि इस तरीके से डिज़ाइन करो और कुछ नहीं है, और इंजीनियर्स बैठे हुए हैं, संभाल लेंगे, वही है। और ये फिर समझिए कि फ़ोन चोरी करना, ये एप्पल वाले लोग करते हैं। खैर वो तो एप्पल वाले हैं, उनके क्या बोले कि फ़ोन चोरी करना आसान हो जाएगा। फ़ोन जो होता है, बहुत सारे फ़ोन में ट्रैकिंग सिस्टम रहता है, जो अगर आप ट्रिगर करते हो और अगर मान लीजिए फ़ोन ऑफ करने से पहले वो ट्रिगर चला गया, वो ऑफ नहीं करेगा, वो अपने को स्लीप स्टेट में डाल देगा और पिंग भेजता रहेगा कि भैया मैं यहाँ हूँ। अब रहा बात कि कोई खोल के बैटरी हटा देता है तो तो बंद हो जाएगा, हाँ बंद हो जाएगा। आ, लेकिन रहा बात कि फ़ोन यूज़ तो नहीं होगा ना, तो फ़ोन यूज़ तो नहीं होगा ना, फ़ोन यूज़ करके बेच, मतलब एक यूजेबल फ़ोन की कीमत सेकंड हैंड मार्केट में कितनी होगी वर्सेस एक फ़ोन जिसको आप पार्ट्स के लिए बेच रहे हो, और आजकल पार्ट्स के लिए बेचे नहीं जा सकते फ़ोन क्योंकि सब चीज़ सीरियलाइज कर दिया गया है। तो वैल्यू नहीं होता है, सेंस नहीं बनता है कि उससे मतलब फ़ोन चोरी करना आसान है, क्योंकि जितने भी लॉजिक हैं कि मैं चोरी का माल हूँ, मैं चोरी का माल नहीं हूँ, मैं ऑथेंटिक यूज़र में हूँ, मैं ऑथेंटिक यूज़र में नहीं हूँ, ये सारा जो होता है ट्रेसेबिलिटी बैटरी के अंदर थोड़ी होती है, ये एसओसी में होता है। सिलिकॉन जो रहती है उसमें ये लॉजिक रहता है कि अच्छा मैं यूज़र है, यूज़र ऑथेंटिकेशन फेल हो गया, कोई मेरे को तिगड़म कर रहा है, हुलुलु कर रहा है, मैं एक पिंग भेजना शुरू कर देता हूँ। ये सब सिलिकॉन में होता है, बैटरी में थोड़ी होता है। तो ये, ये मतलब लिटरली लोग लिटरली खुद से कर रहे हैं, इसीलिए मुझे बहुत बहुत दुख हुआ कि मतलब कंपनी लूट रही है कस्टमर को, तो वो अलग बात होता है, वो कंपनी का काम है। लेकिन आप बोल रहे हो हाँ डैडी लूट लो मुझे, इट्स लाइक भाई तुम अपने ही बैंक बैलेंस का मिसाइल क्यों फोड़ना चाहते हो? वो बहुत बहुत ज़्यादा खराब लगा। अब यहाँ पे एक थोड़ा सही में दुखद बात है कि ये गवर्नमेंट इंटरवेंशन है। अब मैं नहीं चाहता हूँ ईयू का जैसे सबसे ख़राब लॉ जिसके चलते मेरा बैंड बजा हुआ है, वो यूरोपियन यूनियन ने पहले किसी ने फूक लिया था, उसने लॉ लगा दिया कि भैया जो भी कैमरा थर्टी मिनट से ज़्यादा रिकॉर्डिंग करता है वो वीडियो कैमरा है, तो उसका टैक्स बढ़ा देंगे। वीडियो कैमरा होने की ज़रूरत नहीं है, कैमरा स्टिल्स कैमरा ही हो, जैसे यही कैमरा मान लीजिए स्टिल्स कैमरा है, ये थर्टी मिनट से ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं कर सकता। मेरा जो डीएसएलआर मैं यूज़ कर रहा हूँ थर्टी मिनट से ज़्यादा नहीं कर सकता। यूरोपियन यूनियन का लॉ था, क्यों था मुझे नहीं पता, किसी ने फूक लिया था, बट था तो क्या करें। तो इसीलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि गवर्नमेंट इंटरफियर करे, लेकिन ये बात दुखद है कि गवर्नमेंट को ये इंटरफियर करना पड़ रहा है, बट ऑप्शन क्या है? क्योंकि अगर यूरोपियन यूनियन नहीं घुसती तो सबके पास यूएसबी सी चार्जिंग होता नहीं, हर कंपनी अपना बनाती, हर कंपनी कचरा फैलाती, जो कि यूरोपियन यूनियन झेला, तब जाके हुआ कि नहीं सर हमें सुधारना पड़ेगा। और एप्पल मुंह खोल के सुसु कर दिया उनके मुंह पे कि नहीं हम तो नहीं करेंगे, हम तो साइन भी करेंगे तो भी हम नहीं करेंगे, तुम तुम जाओ, तुम लेने जाओ। तो उस तरह में तो गवर्नमेंट को ही ना आना पड़ेगा। गवर्नमेंट आप इसीलिए इलेक्ट करते हो कि जब कंपनी थोड़ा ज़रूरत से ज़्यादा हो जाए तो थोड़ा उनको कोई जूता चप्पल मार के नीचे उतार सके। अमेरिकन गवर्नमेंट के पास बॉल्स नहीं है, आपका इंडियन गवर्नमेंट के पास बॉल्स नहीं है, चाइनीज़ गवर्नमेंट के पास बॉल्स नहीं है, और इन्वायरमेंट के बारे में ये सब सोचते भी नहीं है, प्रिटेंड भी नहीं करते हैं। At least European union pretend तो कर रहा है कि भाई मैं कोशिश करता हूँ, मे बी इससे कुछ बेटर हो जाए। तो ये बात बहुत दुखद है कि ये होने की ज़रूरत पड़ गई, लेकिन और ऑप्शन क्या है? ऑप्शन है कि आप कंपनी मतलब जितने भी बिलियनर्स हैं वो बोलेंगे यार ए, एक यॉट से मन नहीं भर रहा, दूसरा यॉट चाहिए मेरे को, एक यॉट चाहिए जो रशिया में जाके मैं पार्टी करूं। भाई मतलब समझिए आप किस चीज़ के लिए लड़ रहे हैं।
तो वही समझिए। और रहा बात कि हम लोग को ये चुभता क्यों नहीं है, ये हो गया है डेथ बाय थाउजेंड कट, यानी कि पहले हेडफोन जैक हटा, फिर removable बैटरी हटा, फिर अ, मतलब अपडेट से आपका फ़ोन ख़राब करने का लॉजिक शुरू हो गया, जो कि सोचिए एप्पल बहुत हल्ला करता था हमारा, नहीं बाद में आया कि नहीं सर हम तो आपकी बैटरी के लिए ले रहे हैं, हम उसको बस बटर मसाला लगा रहे हैं, हम आपको बैटरी बदलने नहीं दे रहे। नहीं नहीं सर, नया बैटरी का परफॉर्मेंस मतलब, अ, मतलब पुराने बैटरी का परफॉर्मेंस ख़राब हो रहा है तो हम आपका एसओसी का परफॉर्मेंस कम कर देंगे। लाइक एक काम करो ना सर, बैटरी बदलने का सिस्टम दो ना। नहीं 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 नहीं, नहीं हम आपकी मारेंगे कैसे सर। तो वही वाली बात होती है कि ये बहुत दुखद बात है कि इतना बुरा हालत हो गया हम लोग का, बट ये डेथ बाय थाउजेंड कट है, मतलब धीरे धीरे काटा गया, पहले ये काट दिए, फिर थोड़ा सा ये भी काट दिए। अब हम लोग भूल गए कि वाटर प्रूफ डिवाइसेस अभी भी आते हैं, सारे ब्रांड्स में आते हैं, और कंपनी बनाना चाहे भाई बना लेगी कि भैया आराम से, चाहे तो वो नाखून वाला भी दे सकती है कि भैया वो आराम से नाखून से खोलिए और नाखून से ही बंद कीजिए तो भी वो वाटर टाइट रहेगा, पॉसिबल है, बस करना नहीं चाहते। और रहा बात, जैसे लोग किचन आज तक नहीं गए हैं, किचन में कितने चीज़ हैं जो एयर टाइट गैस टाइट रहता है और पानी से उसका कुछ नहीं बिगड़ता है और वो हैंड टाइट ही होता है, इसलिए किचन गो टू किचन। तो वही समझिए, बहुत दुखद बात है कि जो लोग इसके अगेंस्ट खड़े हुए हैं। ये मैं एकदम क्लियर करता हूँ, मैंने एकदम नहीं चाहता हूँ कि गवर्नमेंट ये सब करे, मैं एकदम नहीं चाहता हूँ, बट अगर कंपनी एकदम सीधे सीधे मूत्र विसर्जन करने लगती है कस्टमर के ऊपर तो ऑप्शन क्या है? और गवर्नमेंट हम लोग इसीलिए सेलेक्ट करते हैं कि गवर्नमेंट कभी-कभी भूले भटके ही सही हमारे लिए भी थोड़ा सोच ले। और ये सोचिए, मैं बहुत खुश हूँ यूरोपियन यूनियन सीधे जूता मार रहा है एप्पल को कि भैया शांति से तुम बैटरी ठीक करो और शांति से तुम यूएसबी सी दो, नौटंकी नहीं करना है। तो I am happy about this. ये बहुत दुख करता है कि दुख होता है कि भैया गवर्नमेंट को करना पड़ रहा है, बट ठीक है, पब्लिक फिसलती गई, ठीक है, डेथ बाय थाउजेंड कट हो गया, ठीक है, कंपनी सुधारी नहीं रही, ठीक है, अब ब्रह्मास्त्र क्या बचा, गवर्नमेंट को कुछ भेजो। तो I am happy, I am happy about this. अब बात करते हैं Long-Term में क्या होगा। तो Long-Term पे ये समझिए कि ये मैं एकदम क्लियर कर रहा हूँ, फिजिक्स में कोई लॉ ऐसा नहीं है जो कहता है कि आप हंड्रेड परसेंट रिसाइकलिंग नहीं कर सकते, ये एकदम क्लियर कर रहा हूँ। और हर चीज़ को बोलता हूँ तीन लेयर में होता है, फिजिक्स, इको, ये मतलब फिजिक्स, इंजीनियरिंग, इकोनॉमिक्स। तो फिजिक्स क्लियर है कि भैया किया जा सकता है, इंजीनियरिंग कर सकते हैं अगर आप पैसा दे सकते हैं, इकोनॉमिक्स की वो वायबल है कि नहीं। तो यहाँ पे समझिए कि हम लोग ऐसा क्यों नहीं करते, हिसाब सीधा है, कॉस्ट वर्जिन मटेरियल का बहुत होता ये होता है, क्या बोलते हैं, कम होता है। जैसे आप प्लास्टिक के बहुत सारे सामान देखते हो उसमें लिखा आता है कि हंड्रेड परसेंट वर्जिन प्लास्टिक, कभी ध्यान से देखिएगा लिखा रहता है, बहुत सारी चीज़ में रहता है। क्यों हंड्रेड परसेंट वर्जिन पेपर, पेपर उतना रिसाइकल नहीं हो सकता, मतलब मटीरियल रिसाइकल हो सकता है, पेपर खुद ब खुद रिसाइकल नहीं हो सकता। तो बहुत सारी चीज़ में है, पे, पेपर हो गया, कार्बन फाइबर हो गया, ये सब नौटंकी मटीरियल है। बाकी सारी चीज़ आराम से रिसाइकल है, जितने भी चीज़ में शुद्ध मेटल जा रहा है आराम से रिसाइकल हो सकता है। तो करते क्यों नहीं, बस वही बोल रहे हैं कि अगर एक बैटरी को रिसाइकल करके आपको जो कार्बन मिलेगा, वहीं अगर आप डायरेक्ट ग्राफाइट का माइनिंग करते हैं, वो माइनिंग का कॉस्ट मान लीजिए सौ रुपया पर टन आ रहा है, वहीं पे आपका रिसाइकलिंग वाला पाँच सौ रुपया पर टन आ रहा है, आप नहीं करोगे ना, चार सौ रुपया एक्स्ट्रा क्यों पे करोगे? तो वही समझिए कि मटीरियल फिजिक्स में सस्ता होता है, बस उसका पाइपलाइन कंस्ट्रक्शन वो सब का, जैसे रबड़ की भी हम लोग बहुत रिसाइकलिंग करने लगे हैं, अभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं हुआ लेकिन रिसाइकलिंग करने लगे हैं। क्यों? इकोनॉमिक्स का इंसेंटिव बनाया गया कि गवर्नमेंट ने बोला देखो सर ये वर्जिन वर्जिन के पीछे मत भागो, थोड़ा सा रिसाइकिल करते रहो।
तो वही समझिए, चीपर वही रहता है। और अभी पूरी दुनिया जो है मिनरल रिच चल रही है। मिनरल रिच का मतलब है कि हमें टेंशन नहीं है, हम लोग फेंकते जा रहे हैं, कोई टेंशन नहीं, कुछ भी खत्म नहीं हो रहा है। लेकिन हर चीज़ एक पॉइंट पे पहुंचता है जहाँ वो खत्म होने लगता है। एग्जाम्पल देते हैं कि ऑयल जो था, एक टाइम अथा ऑयल था दुनिया में, अथा मतलब कोई टेंशन नहीं है, ज़मीन पे खोद रहे हैं, समुंदर तक जाने की भी किसी को जरूरत नहीं है, ज़मीन में मारे पट से ऑयल निकल रहा था। वो सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ग्रोथ जो हुआ, एक्सपेंसिव ग्रोथ, वो वहीं हुआ, वर्ल्ड वॉर वन से वर्ल्ड वॉर थ्री तक, थ्री बोल रहा हूँ, वर्ल्ड वॉर टू तक के बीच में वहीं पर सबसे ज़्यादा ग्रोथ हुआ था, क्योंकि ऑयल हर जगह मिल रहा था। बाद में ऑयल खत्म हो गया, फिर हो गया कि भैया समुद्र में जाओ, अब वहाँ पे भी कम हो रहा है, अरे और अंदर जाओ, और डीप जाओ, और माइनिंग करो, और महंगा होता जाए, फ्रैकिंग करो, ये करो, वो करो। तो हर चीज़ एक साइकिल में जाता है कि शुरू शुरू में मिलता है, समझ में आता है इसका क्या कर सकते हैं, एक्सपेंशन बढ़ता है और एक्सट्रैक्ट करते हैं, बढ़ता है, अरे और है और है और है, फिर अब एक स्टेबल पॉइंट आता है कि नहीं सर इससे ज़्यादा तो लग नहीं रहा है, फिर होता है सर अब महंगा हो गया। तो अभी आज का लॉजिक अगर आप सोचते हो कि आने वाले दस बीस साल में क्या मिनरल्स खत्म होंगे बैटरी के, नहीं नहीं, ऐसा बैटरी में कोई मिनरल नहीं लग रहा है जिसका हाफ लाइफ भैया बीस साल है, ये बीस साल के बाद ये एलिमेंट ही चेंज हो जाएगा। तो वो टेंशन वाली बात नहीं है। अभी हमारे पास बम बम सप्लाई है, बम बम चलेगा। लेकिन उसके बाद क्या होगा, क्योंकि दाम तुरंत नहीं बढ़ेगा कि वो आज जैसे चाइना लिथियम का दादा बन के बैठा हुआ है तो आराम से कल बोलेगा सर थोड़ा सा दाम बढ़ाइए ना सर, सर थोड़ा सा दर्द झेलिए ना, वो आराम से ऐसे दर्द झेला झेला देगा। तो क्या करेंगे? तो वही रहता है कि अभी हम लोग मिनरल रिच हैं तो इसका ये मतलब नहीं कि हमेशा भविष्य में भी रहेंगे। और इसके लिए कभी-कभी थोड़ा सा ठंडे दिमाग सोचना होता है कि गेम्स जो हैं, और अगर आपकी गवर्नमेंट सही से चल रही तो वो लंबा गेम खेलेगी। जैसे ये घड़ी है, इस घड़ी का नाम है the clock of long now. ये ऑब्वियसली इसका मॉकअप है छोटा वाला, इसका बड़ा मॉकअप जेफ बेजोस बनवा रहा है, क्लॉक ऑफ टेन थाउजेंड ईयर, मजाक नहीं कर रहा हूँ, घड़ी दस हज़ार साल चलने के लिए बना है वो, उसका भी उसका भी वीडियो बना हुआ है। बट लॉजिक वही होता है, कभी-कभी थोड़ा बाहर निकल के भी सोचना होता है कि ऐसे करके ऐसा चलो कि जो Long-Term स्केल कर सकें, बहुत आगे जा सकते हैं। जैसे जापान के केस में उन्होंने रेलवे पे खर्च किया, जबकि सब कोई कूद गया था कि हम ऑटोमोबाइल पे करेंगे, प्लेन्स में करेंगे। क्यों फुस हो गए प्लेन और ऑटोमोबाइल, क्यों फुस हो गए? तेल का दाम बढ़ गया। जापान क्यों आगे बढ़ गया भैया? ट्रेन पे खर्च किए थे। ट्रेन मिनरल पुअर होने पे चलाया जा सकता है और ट्रेन सक्सेसफुल हो गया। अब हम लोग कहाँ जा रहे हैं? पूरा यूरोप, भैया ट्रेन बनाओ। इंडिया क्या कर रहा है? डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर बनाओ। तो लॉजिक वही समझना होता है कि अगर आप आज मिनरल रिच हैं तो इसका ये मतलब नहीं कि भविष्य में भी रहेंगे। आप मिनरल रिच का फायदा उठाइए, धड़धड़ा के उससे डिपेंडेंसी बदल दीजिए। लेकिन अगर वो नहीं करते हैं, Long-Term में आप फंस जाएंगे। तो वही समझिए कि रिसाइकलिंग का पाइपलाइन अभी कर रहे हैं, अभी बहुत लोगों को सिर्फ दस परसेंट है। सर गाड़ी खोलने के लिए काफ़ी है। दस परसेंट का मतलब होता है कि पाइपलाइन बनाई जा रही है कि अच्छा यहाँ पे बैटरी कलेक्ट किया जाएगा, यहाँ पे ये करेंगे, दस परसेंट में लोग सेल करेंगे, ठीक है। अगर ये बाय लॉ हो जाता है उतना कंपनी बन जाएगा। उसके बीच में अगर दो तीन कंपनी बन गई, कंपटीशन होने लगेगा कि भैया ये तो दस परसेंट निकाल रहा है, हम बारह परसेंट निकालते हैं, थोड़ा प्रॉफिट बढ़ाते हैं, फिर दूसरे लोग रिसर्च करेंगे। ऐसे ही करके technology डेवलप होती है। तो वही समझिए, ये पाइपलाइन बिल्ड किया जा रहा है कि आज जो हम लोग मिनरल रिच हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि कल भी मिनरल रिच। आज कांगो में आपको कोबाल्ट मिल रहा है, ज़रूरी नहीं है कि परसों भी मिले, ख़त्म हो सकता है। हो सकता है कि वो इतना मतलब डिफिकल्ट टू गेट। अर्थ में खत्म नहीं होगा, मैं क्लियर करता हूँ, अर्थ में खत्म नहीं होगा, लेकिन इतना मुश्किल हो जाएगा उसको निकालना कि यार जो चीज़ पाँच सौ रुपया किलो मिल रहा था आज पाँच लाख रुपया किलो मिल रहा है, तो कोई क्यों करेगा? तो बोले भैया रिसाइकलिंग कर लेते हैं, सस्ते में मिल जाता है। तो वही समझिए। और उसका सबसे बढ़िया असर आप और हम पे क्या पड़ेगा कि हमारे डिवाइसेस जो हैं फिर से टिक पाएंगे। मतलब समझिए 1950 से 1980 तक कहा जाता है कि डिवाइसेस जो बनाए जाते थे वो बनाया जाता था कि भैया ये चले चले, मतलब आपने एक बार खरीद लिया और जी ये चलेगा, टेंशन नहीं है, चाहे वो वॉशिंग मशीन हो, फ्रिज हो, वैक्यूम हो, कुछ भी हो, ये सब चलेगा, लंबा चलेगा। लेकिन आज के जो डिवाइस होते हैं वो बनाते ही फेंक दिए जाते हैं, मतलब कि और ऑप्शन भी नहीं है। हम लोग ने डेथ बाय थाउजेंड कट, एक दिन में ये नहीं इतना ख़राब हुआ, लेकिन धीरे धीरे धीरे। अब समझिए कि शुरू में ऐसा क्यों होता था? शुरू में ऐसा इसलिए होता था कि भैया फ़ोन जो है, इस सब फ़ोन के हर दूसरे साल में बहुत फंक्शंस ऐड होते थे, फीचर ऐड होते थे, तो एक्चुअली रीज़न होता था नया चेंज लेने का। क्योंकि मैं याद हूँ, मतलब जिस टाइम मेरे पापा पहला कलर फ़ोन लिए थे सैमसंग सी वन हंड्रेड, उस टाइम में हम लोग एस एम एस देखते थे कि one thousand S M S store कर सकता। आजकल कोई भाव भी नहीं देता। याद भी है आपको मोबाइल फ़ोन में कितना एस एम एस स्टोर हो सकता है? तो बस वही समझिए कि technology ग्रोथ करे, लेकिन अब सैचुरेशन हो गया है। अब आ, मतलब Galaxy S twenty two versus Galaxy S twenty three उतना अंतर नहीं है, और ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी फोर में भी उतना अंतर नहीं होगा, क्योंकि अब वो सैचुरेशन आ गया कि अब बहुत ज़्यादा अंतर नहीं हो रहा, नाइट एंड डे वाला अंतर नहीं आएगा। तो अब तो डिवाइस लास्ट करने चाहिए ना, नहीं सर अब तो हम हर दो साल में टैंक कर देंगे डिवाइस को। तो वही समझिए Long-Term में ये हमारा माइंडसेट में चेंज करना, और मैं खुश हूँ कि गवर्नमेंट ये सब सोच रही है कि ठीक है भैया आज इस दस परसेंट का हम टारगेट दे रहे हैं, क्यों पचास का नहीं कर रहे, दाम बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है बस दस कर रहे हैं ताकि दर्द हो, बहुत ज़्यादा नहीं हो, क्योंकि अगर कंपनी को बहुत ज़्यादा दर्द हुआ बोले हम चाइना से ले आएंगे, और अगर आप उस पर लेजिस्लेशन लगाते हो सीधे बोलेंगे भैया हमारे देश में बिकेगा ही नहीं, जी डी पी ड्रॉप करने लगेगा। तो बैलेंस करना होता है। तो दस परसेंट जो है गाड़ी खोलने के लिए काफ़ी है, थोड़ा सा लुब्रिकेशन किया जा रहा है, थोड़ा गाड़ी खोली जा रही है, और आने वाले टाइम में वो खुद ब खुद इकोनॉमिकली वायबल होगा। और थोड़ा ब्रेक लगा के रखा रहेगा कॉन्गो पे, थोड़ा चाइना पे कि भैया ज़्यादा दाम मत बढ़ाओ, बहुत ज़्यादा बढ़ाओगे हम रिसाइकिल करना, रिसाइकिल का परसेंटेज बढ़ा देंगे। तो वही समझिए कि Long-Term में ये एक अच्छा डिसीजन है Long-Term में। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन यूरोपियन यूनियन का Battery Regulation जिस पे काम किया जा रहा है अभी। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दूसरा शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलो कितना ना पसंद हुआ। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखे, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने वीडियो देखा जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।